नवस्कार में हूं धर में इंदर आप देख रहे हैं ओनलाइन यूज इंडिया तमाम उसकलों के बावजूद लगाता 45 दिनों से किसान दिल्ली की सडकों पर दिल्ली के अलग-अलग बोर्डर पर लाखों की तादात में डटे उड़े हैं लेकिन किसानों को हराने की किसानों को ठकाने की और ठका करके भगाने की ये पोलसी मोदी सरकार की तरफ से अपनाई जा रही है लेकिन एक वीडियो आपको दिखाएंगे एक वीडियो आपको दिखाएंगे और उस वीडियो में आप देखना ये कि एक सरदार जी है और वो हवाई जाज में चड़ गए है हवाई जाज में चड़ करके उन्होंने वहाँ पर भी किसानों का परचार किया है सबसे अनोखी बात ये है कि अभी तक किसान अलग अलग तरीके अपना रहे थे अपनी बात लोगों तक पहुचाने के लिए लेकिन पहली बार हवाई जाज के अंदर एरोप्लेन के अंदर इस तरह का विरोध मोधी सरकार का हुआ है ये वाकी सरमनाक है और मुझे याद नहीं आता है कि इस तरह से हवाई जाज के अंदर बैठ करके किसी ने सरकार के खिलाफ अपने आवाज उठाई हो और अंदोलन को जो है हवाई जाज एरोप्लेन तक पहुचा दिया हो ऐसा मुझे याद नहीं आता है बात समझाने की कोईशिश हो रही है कि अकेलि किसान नहीं है अकेलि पंजाब का नहीं है हरियाना का नहीं है या रस्तान या उत्रप्रदेस का नहीं है ये सबका संगर्स है ये बात लगातार समझा रहे हैं उन्होंने का कि ये संगर्स जो है खेती से जुड़े वे वेक्ति का भी है और गिराक का भी है जो गिराक आप लोग है ये उनका भी है और जो खेती से डिरेक्ट या इंडिरेक्ट जुड़ा हुआ है ये संगर्स उसका इसके बाद में उन्होंने का कि दिल्ली में मेरे जितने भी भाई जा रहे हैं वो सब जरूर एक बार इस संगर्स में जरूर पहुंचे ताकि किसानों का होसला अपजाई हो सके यह उन्होंने का और उन्होंने का कि अगर आप नहीं जा सकते हैं कामकाज है कामकाज की वज़े से बैठे हुए हैं लेकिन सरकार सुन नहीं रही है हम सब मुस्किल में है आज गिरहाक मुस्किल में है आम आदमी मुस्किल में है किसान मुस्किल में है यह उन्होंने का इसके बाद में उन्होंने का कि आने वाले दिनों में महंगाई और बढ़ जाएगी तो इसका मतलब यह कि इस अंगर स्केवल किसान का नहीं, बलकी सबगा है, उन्हों नकाए कि हमने मेट्रों के अंदर परचार किया, बसों में परचार किया, और हम्में स्पेसल टिकट ले करके हवाईजाज में चढा हूँ, ताकि हवाईजाज में पहुँच करके, मैं अपनी बात कह सकूँ, औ हमारी बात किसानों की बात दुनिया तक पहुंच सके क्योंकि किसान लगातार मुश्किल में है हमारे 70-72 किसानों की मोते हो चुकी है सहाधत हो चुकी है ये इस किसान की तरफ से इस अंधुरनकारी की तरफ से कहा गया है एक बर आप जरूर सुनिये अजिक राखता है कि है कि अजी खेटी रड़ या किसाना नहीं जुड़े हुए तो मैं सारे जिनने भी मेरे बीर दिलीनों जा रहे नहीं तो वेक्टी कारणा भी वो इस संगार्ष देवेच वो इस ने गेडा जरूर मार के आउना जी अजी आप नहीं चाह साकते कमा कारा का पर जित्थे भी बैठे हो अपने मुबाइला राही एस गालता जरूर पर जार करो पिए संगार्ष साथे लिए कि नहीं का देखे लिए कि अच्छा लेट हो रहा है बस बाई बोली बाई जी थाइंक्यू जी सो प्रावो मैं बेंतियन्यों करता भी किसान जड़े ने वो शड़का दे पिशले चारी ब्यारी दना दो तो बैठे ने असि मुश्कल चा गराग मुश्कल चने और मारे तना देना पिच बहुत मेगाही बाद चुकियार मेट्रो ट्रेन दे बिच पर चार करेआं अच में श्पैशल टेक्ट लैंकर जिहाज चड़ू Ik जो में जहाज रही भी पर चार कार सका, ताकर शाट्ता मैंसे जा जड़ा दुनिया तक पहुंच सके किसाना हो किनी मुश्कल चाओ, साटे सतर बहतर जड़ीया मौता उत्वे हो चुक ौक है, इस सरदार जी की वाकई दाद देनी होगी, इसके होसले की दाद देनी होगी, कि वाकई इसने बहतरिन काम किया है और एक हिम्मत वाला काम किया है, इस तरह से अकेला व्यक्ती खड़ा हो करके एरोपलेन के अंदर अपनी आवाज को मुखर कर रहा है, तो क्या देश के अंदर जा सकते हैं, आप देश के किसी भी कोने में रहते हैं, दुनिया के किसी भी कोने में रहते हैं, आप दिल्ली नहीं जा सकते हैं इस संगर्स में सामिल होने के लिए, तो कम से कम अपने मोबाइल के जरिये इस संगर्स का परचार परसार जरूर करें, देखें लगातार किसानों का आंदोलन चल रहा है और कल आठवे दोर की बातचीत हुई बातचीत बे नतीजा रही लेकिन उसके बाद में एक बड़ी घटना हुई बड़ी घटना ये हुई कि किर्सी मंत्री नरिंदर तोमर वो किसानों से बातचीत करने के बाद में बाहर आए प्रेस कोंफरेंस कर रह रहे थे ये वाकी दुखदाई है एक किर्सी मंत्री जो लगातार सब को पता है कि वो जो भी कहेंगे जो भी उनकी एक्टिविटी होगी पुरा देश उनको देख रहा है वो कम से कम सम्विदन सील होकर के मीडिया के सामने तो एक 8-10 मिनिट की प्रेस कोंफरेंस है उसमें आप कम से कम सम्विदन सील नजर आ सकते हैं, क्या आप इतना भी नहीं कर सकते हैं? आप ठाके लगा रहे हैं, हमारे 70-70 किसानों की अभी तक जान चली गई है करीब-करीब हर 14-15 घंटे में एक किसान की जान जा रही है, एक किसान की साधत हो रही है, वहाँ पर मोत हो रही ह लेकिन सरकार अभी भी इन किसानों को ठकाने और भगाने की रणनीती पर काम कर रही है लेकिन किसानों की ये वीडियो खास करके सरदार जी का इसंदेश ये आपने आप में बताने के लिए काफी है कि इन किसानों के होसले वो दिनो दिन मजबूत हो रहे हैं और आप जैसे जैसे मोसम जो है, इन्होंने बारिस भी छेल ली, ओले भी छेल ली, ठंडी हवाएं भी छेल ली, माइस डिगरी का टेंपरेचर भी छेल लिया, और अब तो मोसम जो है वो धीरे धीरे खुलेगा, जैसे जैसे जो है वो दिन आगे बढ़ते चले जाएंगे, मो किया हुआ है उस दिन क्या होगा वो तो देखना सबसे मज़दार होगा वैराल इस सर्दार जी की आवाज को आगे तक पहुँचाई इस सर्दार जी का जो प्रियास इसको सफल बनाईए अगर आप किसानों के साथ में है हमने अपना काम किया आप भी अपना काम करिए, कुछ एक वीडियो की आज कल नोटिफिकेशन नहीं जा रही है, इसलिए वीडियो सब तक नहीं पहुँच पा रही है, इसलिए आपकी जिम्मेदारी है, हम अपनी जिम्मेदारी बखु भी कर रहे हैं, आप भी हमारा साथ दीजिए, कुछ एक वीडियो की अपने 10-10 दोस्तों को उस वीडियो का लिंक वाट्सेप पर फेस्बूक पर जरूर शेयर करें धन्यवाद